हाय गाइस, क्या हाल है आप सब? क्या चुका हैं एक बहुत शानदार तड़कते भड़कते से वीडियो के साथ में। मेरा नाम है आर्यन और आज हम बात करने वाले हैं 2021 Tata Punch के बारे में। तो गाइस, ये पंच का टॉप एंड मॉडल यानी कि क्रिएटिव मॉडल है। आज इस गाड़ी का कंप्लीट वॉक अराउंड रिव्यू आपको करके दिखाने वाला हूँ। सारे Interior Exterior Features कवर करेंगे, क्या कुछ आपको इस कार के अंदर देखने को मिलता है। Tata Punch आपको सेवन कलर ऑप्शंस में देखने को मिलती है और ये इस कार का टोर्नेडो ब्लू कलर है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। अगर इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें इस कार की तो आपको इसमें 1.2 लीटर रेवेट्रॉन पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, थ्री सिलेंडर इंजन, और जो जनरेट करता है 86 bhp और डबल वन थ्री एन एम का टॉर्क। गाइस, इसमें इंसुलेशन वगैरह भी बोनट के नीचे दिया गया है।
सेफ्टी के मामले में अगर बात करें तो आपको इस कार में दो एयरबैग्स, ABS, EBD जैसे सेफ्टी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं फ्रंट लुक से। तो गाइज़ इस कार का यहाँ पे फ्रंट लुक मैं आपको दिखा रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा टाटा हैरियर से इंस्पायर्ड इस कार का फ्रंट लुक है। यहाँ पे एलईडी DRLs आपको देखने को मिल जाते हैं विद टर्न इंडिकेटर्स। उन्हीं के नीचे अगर मैं बात करूँ तो टॉप एंड मॉडल में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे फॉग लैम्प्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं टॉप मॉडल में। So guys complete front look आप एक बार इस कार की देख लीजिए, क्या ही शानदार खूबसूरत सुंदर कार ये लग रही है फ्रंट से, काफ़ी ज़्यादा अच्छी। अब मैं ज़रा चलता हूँ साइड प्रोफाइल में और दिखाता हूँ साइड प्रोफाइल में क्या कुछ फीचर्स एंड ऑल आपको दिए गए हैं इस कार के अंदर। सो गाइस इस टोर्नेडो ब्लू कलर के साथ में आपको वाइट कलर की रूफ देखने को मिलेगी, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे कॉम्बिनेशन लग रहा है वाइट और ब्लू का। बात करें अगर टायर्स की तो आपको इसमें 16 इंच के एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। प्रोफाइल की बात करें तो one ninety five sixty R sixteen, sixteen inch के डायमंड कट एलॉय व्हील्स। यहाँ पे आपको वाइट कलर के यहाँ पे ओ आर वी एस मिल जाते हैं विद टर्न इंडिकेटर्स, और वाइट कलर की ही आपको इसमें रूफ देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको ब्लैक कलर की रूफ रेल्स भी देखने को मिल जाती हैं। बॉडी कलर्ड आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं डोर हैंडल्स, और साइड में इसमें क्लैडिंग का यूज़ किया गया है और जो काफ़ी अच्छा लग रहा है इस कार के साथ में। अब ज़रा चलते हैं कार की बैक प्रोफाइल में और देखते हैं क्या कुछ दिया गया है बैक में फीचर्स वगैरह। तो ये देखिए आप, कंप्लीट बैक प्रोफाइल में आपको दिखा देता हूँ। ये जो इसकी अलग सी टेल लैम्प्स हैं इनसे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लुक आ रही है इसकी बैक में। यहाँ पे हाई स्टॉप माउंट लैम्प देखने को मिल जाता है। रियर वाइपर, डिफोगर, वॉशर जैसे फीचर्स आपको इस कार के अंदर देखने को मिल जाते हैं। और अब की बार देखिए गाइज, यहाँ पे राइनो का यूज़ करा है टाटा ने। यहाँ पे पीछे के ग्लास के ऊपर टाटा का लोगो देखने को मिल जाता है बैक में। यहीं पे आपको इसका रियर पार्किंग कैमरा मिल जाता है, पंच की बैजिंग मिल जाती है बोनट के ऊपर सेंटर में, और रियर बम्पर में आपको इसके दो रिवर पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। 187 mm की इसमें ग्राउंड क्लियरेंस Tata Punch में आपको देखने को मिल जाती है, जो एक माइक्रो एसयूवी के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है। रिक्वेस्ट सेंसर आपको इस डोर के ऊपर देखने को मिल जाता है ड्राइवर साइड, और ये 90 डिग्री पे कंप्लीट डोर ओपन होता है। ये देखिए आप, काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है ये एक। और ड्राइवर साइड प्रोफाइल की अगर एक बार बात करें तो यहाँ पे ये ड्राइवर साइड प्रोफाइल देख लीजिए आप।
और अगर ड्राइवर साइड डोर की अगर बात करें गाइस, क्या कुछ फीचर्स वगैरह मिलते हैं उसमें, तो डुअल टोन ये डोर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे चारों पावर विंडोज़ के बटन देखने को मिल जाते हैं, ओ आर वी एम्स एडजस्ट और फोल्ड करने का ऑप्शन। वाइट कलर यहाँ पे जो यूज़ किया गया है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है इस ब्लैक के साथ में। नीचे आपको बोतल होल्डर और पॉकेट स्पेस दिया गया है। सो गाइज़ ये तो हुई ड्राइवर साइड डोर की बात। अब ज़रा चलते हैं कार के इंटीरियर में, और इंटीरियर में डैशबोर्ड की आप कंप्लीट लुक देख लीजिए। डुअल टोन डैशबोर्ड यहाँ पे दिया गया है। ड्राइवर साइड सीट की अगर बात करें तो आपको हाइट एडजस्टेबल सीट देखने को मिल जाती है और फ्रंट सीट्स में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे सीट्स की बात करें अगर तो मैं ज़रा बैठ जाता हूँ एक बार, फिर देखते हैं क्या कुछ कंफर्ट है। काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स देखने को मिल रही हैं मैं जैसे ही बैठा हूँ इसके अंदर। और अंदर इंटीरियर की बात करें, सबसे पहले बात करते हैं स्टीयरिंग व्हील की, तो फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है लेदर रैप्ड टॉप मॉडल में। स्टीयरिंग व्हील में आपको लेफ्ट साइड में मिल जाते हैं ऑडियो के कंट्रोल्स, कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट जैसे फीचर्स। राइट साइड में आपको इस कार का मिल जाता है क्रूज कंट्रोल स्टीयरिंग व्हील में। बात करते हैं गाइज इस कार की एमआईडी की, तो आपको देखिए डिजिटल एमआईडी आपको इस कार में देखने को मिल जाती है। लेफ्ट साइड में आरपीएम मीटर और राइट साइड में आपको इसका मिल जाता है स्पीडोमीटर। बात करें अगर इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की, आपको इसमें सेवन इंच की टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। अगर यहाँ पे बात करें और क्या कुछ दिया गया है तो इस कार में आपको चार स्पीकर्स, दो ट्विटर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सो गाइज बात करें अगर टच रिस्पॉन्स की, तो वो भी इस कार में काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह सारे फीचर्स आपको दिए गए हैं। स्टीयरिंग व्हील पे भी माउंटेड कंट्रोल्स दिए गए हैं जिससे आप वॉल्यूम अप एंड डाउन वगैरह सारी चीज़ें कर सकते हैं। और ये देखिएगा इसका डुअल टोन इंटीरियर जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में, वाइट के साथ में काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लग रहा है। देखते हैं क्या कुछ और फीचर्स दिए गए हैं। तो एसी वेंट्स पे आपको यहाँ पे ब्लू फिनिशिंग दी गई है। नीचे आपको इसमें ऑटोमेटिक एसी देखने को मिल जाता है, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, यूएसबी पोर्ट, यहाँ पर कुछ स्पेस दिया गया है। और ये कार ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में है तो इसमें आपको फाइव स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया गया है। हैंड ब्रेक की बात करें तो इसकी प्लेसिंग यहाँ पे की गई है, क्रोम टिप दी गई है, दो कप होल्डर्स का स्पेस मिल जाता है और यहाँ पे भी आपको इसमें टॉप मॉडल में ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। ग्लव बॉक्स की अगर बात करें उसका साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और इसमें आपको कूलिंग ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है टॉप मॉडल में और एक लाइट भी दी गई है ग्लव बॉक्स के अंदर। यहाँ पे इसके I R V M की बात करें तो मैनुअल I R V M आपको इसमें देखने को मिल जाता है। सनवाइजर्स की बात करें, ड्राइवर साइड आपको मिलता है सिर्फ एक टिकट होल्डर इसमें और यहाँ पे सेंटर में लाइट मिल जाती है रूफ में। और पैसेंजर साइड सनवाइजर्स की बात करें तो आपको इसमें वैनिटी मिरर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स आपको मिल जाते हैं पैसेंजर साइड और वहीं आपको ड्राइवर साइड कुछ भी ऐसा नहीं दिया गया है। बात करें यहाँ पे तो आपको इसका पुश स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल जाता है राइट साइड में। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में कार है तो आपको यहाँ पे दो ही पैडल देखने को मिलते हैं और एक डेड पैडल भी दिया गया है। अब ज़रा चलते हैं कार की रियर सीट पे, देखते हैं क्या कुछ स्पेस कंफर्ट वहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ से ये कार का यहाँ पे रियर डोर ओपन होता है स्विफ्ट की तरह एक तरीके से, और डुअल टोन यहाँ पे दिया गया है। पावर विंडो मिल जाती है, बोतल होल्डर मिल जाता है पीछे के डोर में। ज़रा बैठते हैं और देखते हैं क्या कुछ स्पेस वगैरह दिया गया है।
तो आगे वाली सीट मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है, उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा लेग रूम दिया गया है। मेरी हाइट फाइव फीट इलेवन इंच है। और अगर बात करूं अंडर थाई सपोर्ट की गाइज, तो वो इस कार में बहुत बेहतरीन दिया गया है। बात करते हैं कितने बंदे इस कार में बैठ सकते हैं रियर सीट में, तो मेरे हिसाब से दो अडल्ट और एक छोटा बच्चा ही बैठ पाएगा इसके अंदर। अब यहाँ पे आपको इसमें सेंटर में एक आर्मरेस्ट भी दिया गया है रियर सीट में टॉप मॉडल में, लेकिन उसमें आपको कोई भी कप होल्डर्स नहीं दिए गए हैं। पीछे अगर बात करें क्या कुछ और फीचर्स दिए गए हैं, तो फोल्डेबल ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाते हैं दोनों ही तरफ, एक हुक के साथ में, यानी कि कोट होल्डर जो है वो दिया गया है। पीछे आपको रियर एसी वेंट्स वगैरह नहीं दिए गए, यहाँ पे कुछ कंपार्टमेंट ज़रूर दिया गया है, यहाँ पे आप अपना कुछ सामान रख सकते हैं। अगर बात करें नीचे बम्प की, तो वो भी आपको बिल्कुल भी नहीं दिया गया इस कार में। फ्रंट डैशबोर्ड लुक आपको रियर सीट से ऐसी देखने को मिलती है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम ये लुक दी गई है टाटा के द्वारा इस कार में फ्रंट लुक में। अब ज़रा चलते हैं इस कार के बूट स्पेस में, देखते हैं क्या कुछ दिया गया है। तो ये देखिएगा, इसमें आपको 366 लीटर्स का मैसिव बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, जो नेक्सॉन से भी ज़्यादा है, 16 लीटर्स। बात करें यहाँ पे तो आपको इसमें बूट लैंप भी देखने को मिल जाता है। रियर पार्सल ट्रे भी आपको इस कार के अंदर दी गई है। यहाँ पे आपको इसमें हैंडल भी दिया गया है जिससे आप इस कार को बंद कर सकते हैं। अब गाइज मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो आने वाली है Tata Punch के रियर सीट में कितने बंदे बैठ सकते हैं, वो हम टेस्ट करने वाले हैं एक प्रैक्टिकल तीन आदमियों को बिठा के कि क्या बैठ सकते हैं उसके अंदर या नहीं। और एक म्यूज़िक सिस्टम टेस्ट भी नेक्स्ट वीडियो में लाने वाला हूं, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल ऑल पे कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ये आज आपको मैंने दिखाया है इस कार का टॉप मॉडल, क्रिएटिव मॉडल। तो कैसी लगी आपको ये कार comment सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। आप क्या प्लान कर रहे हैं इस कार को और आपको कौन से फीचर्स अच्छे लगे comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।